हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर हितेश कारिया। तो आज हम आपके 11th standard biology का सेकंड चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका नाम है Systematics of Living Organisms. अब आपको एक बात बताऊं, मैंने हर साल देखा है कुछ बच्चों को यह चैप्टर थोड़ा डिफिकल्ट लगता है, थोड़ा कंफ्यूजिंग लगता है, क्योंकि इसमें काफी टेक्निकल टर्म्स हैं, ठीक है। लेकिन आपको एक सीक्रेट बताऊं, ट्रस्ट मी, ये चैप्टर बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है, लल्लू पंजू चैप्टर है। अगर आपने कंसेप्ट अच्छी तरह से समझ लिया, अगर आपने हमारे वीडियोस को ध्यान से सुना, मैं आपको प्रॉमिस करता हूं मैं आपको ये चैप्टर का मास्टर बना दूंगा। इतना बड़ा मास्टर कि आप अपने फ्रेंड्स को बोलोगे ओ कोई नहीं यार, पैजा मैं तेनू सिखावांगा, कोई गल नहीं है, ठीक है बेटा। इतना सिंपल कर देंगे आपके लिए चैप्टर। और अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगे प्लीज एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। आपके लाइक्स हमें एनर्जी देते हैं, मोटिवेशन देते हैं और अच्छा करने के लिए। चलिए शुरुआत करते हैं chapter number 2, the systematics of living organisms. बच्चों, क्या आप जानते हैं हमारी धरती पर there is a huge diversity of plants and animals. मतलब आप इमेजिन भी नहीं करते इतने millions of species of plants and animals हमारे धरती पे प्रेजेंट हैं। और इंसान सदियों से इन प्लांट्स और एनिमल्स का यूज करता आ रहा है अपने फायदे के लिए, ठीक है। Man has been exploiting this wealth since time immemorial. Immemorial का मतलब सिंस एजेस, सदियों से। अब क्या हुआ, इनका यूज करते करते human beings, you know they are curious by nature, है ना। तो ह्यूमन बींग्स को हमेशा से यह क्यूरियोसिटी रही है प्लांट्स और एनिमल्स के बारे में जानकारी हासिल करने की, राइट। तो इस प्रोसेस में इंसान ने क्या किया, अलग-अलग प्लांट्स और एनिमल्स को डिफरेंशिएट करना चालू किया, उनको आइडेंटिफाई करना चालू किया, उनको नाम देना चालू किया, उनके बारे में और जानकारी हासिल करने की कोशिश की। और ऐसा करते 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 मेरे प्यारे बच्चों, ये प्रोसेस एक साइंस के ब्रांच में डेवलप हो गया, ये एक साइंस का अलग ब्रांच बन गया और इसी ब्रांच को हम कहते हैं systematics. तो मेरे प्यारे बच्चों, हमारे चैप्टर का नाम ही है Systematics of Living Organisms. तो चलिए आइए समझते हैं systematics क्या है। ध्यान से सुनिए, बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, आपके लिए कंसेप्ट इजी कर देंगे। अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर दीजिए, ठीक है। चलिए, this word systematics was coined by G Simpson in the year 1961। आप देख सकते हैं कितने स्मार्ट हैंडसम दिख रहे हैं हमारे सिम्पसन अंकल। तो इन्होंने पहली बार ये वर्ड systematics कॉइन किया था। Now what is systematics? देखिए, it is the study of The study of kinds and diversity of organisms. मतलब इस धरती पर जो अलग अलग variety of plants and animals organisms मौजूद हैं, उनके अलग अलग टाइप को स्टडी करना, उनके बीच के डिफरेंसेस को स्टडी करना और उसी के साथ साथ उनके कंपैरेटिव और एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को स्टडी करना, इसी ब्रांच ऑफ साइंस को हम कहते हैं systematics. Now what do you mean by comparative relationship? See, जब हम बायोलॉजी में जनरली जब हम कोई ऑर्गेनिजम्स पढ़ते हैं तो उसे कंपेयर करके पढ़ते हैं। मतलब ये फ्लावर का कलर ऐसा है, इसका ऐसा है, इसमें इतने स्टेमेन्स हैं, इतने इसमें इतने स्टेमेन्स हैं, इस प्लांट का लीफ का शेप ऐसा है तो इसका शेप ऐसा है, इसे कहते हैं कंपैरेटिव रिलेशनशिप। और इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप का मतलब क्या है कि कोई पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म किस ऑर्गेनिज्म में से इवॉल्व हुआ है और इसका एंसेस्टर कौन है, आगे जाकर इसका डिसेंडेंट कौन होगा, ये ऑर्गेनिज्म आगे जाकर किस स्पीशीज में इवॉल्व होगा। तो इस सारी स्टडी को हम कहते हैं systematics. तो my dear बच्चा लोग, मार्क कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। Systematics is the study of kinds and diversity of organisms and also their comparative and evolutionary relationship. अब मुझे एक बात बताइए, इस धरती पर इतने स्पीशीज ऑफ ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट हैं, एज अ बायो स्टूडेंट अगर मुझे इन्हें अच्छी तरीके से पढ़ना है तो मेरे पास कोई ऐसा जरिया होना चाहिए, टूल होना चाहिए कि मैं इतने ऑर्गेनिजम्स को एक साथ पढ़ सकूं, बराबर है कि नहीं? चलिए आपको एक एग्जांपल देकर बताते हैं। मान लीजिए आप कोई सुपरमार्केट में शॉपिंग करने के लिए गए, I am sure कभी ना कभी गए होंगे। हमें घर में कितनी सारी चीजों की जरूरत पड़ती है भाई, मम्मी भी कभी-कभी संडे को बोलती है भाई आज वेला बैठा है, चल साथ में थोड़ा थैली वैली उठाने में मदद कर, कुछ करता नहीं ऐसी पड़ा रहता है। तो जाते हैं हम कई बार सुपरमार्केट में, राइट। सी, इन सुपर मार्केट्स का फायदा क्या है पता है? जब आप अंदर जाते हो, हर चीज को, हर सामान को अलग-अलग सेक्शन में डिवाइड करके रखा होता है। हमें जो चीज चाहिए हम बराबर अपनी ट्रॉली लेकर उस सेक्शन में पहुंच जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपके घर में टॉयलेटरी का सामान खत्म हो गया, साबुन खत्म हो गया, शैंपू खत्म हो गया, अब टॉयलेट करने जाते हैं तो टिश्यू पेपर की जरूरत पड़ती है, समझ लीजिए टिश्यू पेपर खत्म हो गया। वैसे do you know Indians toilet के लिए टिश्यू पेपर कभी नहीं यूज कर सकते, because Indian food is so spicy कि tissue paper will catch fire. उलाला, तो हमारे लिए तो वाटर ही ठीक है, है ना, हम वाटर से ही काम चला लेंगे भाई, ये टिश्यू विशू ये सब फॉरेन लोगों के चोचले। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं।
आपको टिश्यू पेपर चाहिए, आपको साबुन चाहिए, शैंपू चाहिए, तो आप टॉयलेटरी के सेक्शन में जाओगे। चलिए अब आप पॉटी करके आए, टिश्यू पेपर का काम खत्म हो गया, डाउनलोड कर दिया, अब फिर से भूख लगी, अपलोड करना है, तो अब आपको भूख लगी तो आप ग्रोसरी के सेक्शन में जाओगे, फूड पैकेट के सेक्शन में जाओगे, जहां पर खाने पीने का सामान मिलता है, है ना। चलो खाना पीना खा लिया, अब कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है तो अब हम बेकरी के सेक्शन में जाएंगे। आपको केक खाना है, डोनट खाना है, कुकी खाना है, तो आप बेकरी के सेक्शन में जाएंगे। चलिए मीठा खा लिया, आप फ्रूट खाने का मन करता है, चलो मान लो केला खाने का मन कर रहा है, करता है भाई कभी कभी केला खाने का मन है कि नहीं, खाया करो भाई, अच्छा होता है केला, राइट। हाँ, तो वहां पर आप देखेंगे एक सेक्शन में सारे केले रखे हुए हैं, एक सेक्शन में सारे अनार रखे हुए हैं। तो ये शॉपिंग मॉल्स क्या कर रहे हैं, इस कैटेगरी में जो डिवाइड करके रखा है सामान को, हमारे शॉपिंग को इजी और कन्वीनियंट बना देते हैं, राइट। चलिए अब मुझे एक बात बताइए, एज अ बायोलॉजी स्टूडेंट मैंने आपको एक पिटारा भर के, एक गोनी भर के सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स आपके सामने रख दिए और मैंने बोला चल भाई ये सभी ऑर्गेनिजम्स को तुझे आज के आज स्टडी करके मुझे बताना है। अब आप इस बैग में देखिए, आपको कई तरह के एनिमल्स दिख रहे हैं, आपको हाथी दिख रहा है, आपको लायन दिख रहा है, आपको पैंडा दिख रहा है, आपको जिराफ दिख रहा है, आपको बर्ड्स दिख रहे हैं, आपको कई तरह के प्लांट्स दिख रहे हैं। अब मुझे बताइए क्या आपके लिए यह पॉसिबल होगा आप इसमें से एक एक ऑर्गेनिज्म को निकालकर उसके प्रॉपर्टीज को स्टडी करेंगे? बेटा इसके लिए ये जन्म तो काफी नहीं है, शायद दस बारह जन्म और लेने पड़ेंगे हमें, है ना। तो हम क्या करते हैं, सिमिलर प्रॉपर्टीज वाले ऑर्गेनिजम्स को हम एक ग्रुप में डाल देते हैं, फिर कुछ अलग प्रॉपर्टीज वाले ऑर्गेनिजम्स को हम दूसरे ग्रुप में डाल देते हैं, राइट। तो हम ऑर्गेनिजम्स को भी अलग अलग ग्रुप में डिवाइड करते हैं based on similarities and differences. जैसा कि हमने सुपर मॉल में देखा था, चीजों को अलग अलग सेक्शन में डाला गया तो हमारी शॉपिंग इजी हो गई, बराबर। तो बेटा जब हम ऑर्गेनिजम्स को अलग अलग ग्रुप में क्लासिफाई करते हैं, this branch of science is called as taxonomy. Very very important concept मेरा बच्चा लोग। What is taxonomy? इसका डेफिनेशन देखिए। Taxonomy means classification following certain rules और प्रिंसिपल्स। सी, जब हम ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई करते हैं तो पहले कुछ क्राइटेरिया बनाते हैं, कुछ रूल्स बनाते हैं, उसके बेसिस पे हम classification करते हैं। ऐसे ही थोड़ी अलग अलग टाइप के ऑर्गेनिजम्स को हम एक ही ग्रुप में डाल देंगे, नहीं। जैसे शॉपिंग मॉल में मेल के कपड़े अलग सेक्शन में मिलेंगे, फीमेल के कपड़े अलग सेक्शन में मिलेंगे। अब अगर आपको मैगी नूडल्स लेना है तो आप चप्पल के सेक्शन में जा रहे हो और चप्पल के बीच में ढूंढ रहे हो भाई कहां है मैगी नूडल का पैकेट, ऐसा होता है क्या? नहीं। अगर आपको मैगी नूडल्स चाहिए तो आप फूड वाले सेक्शन में जाएंगे, राइट? तो सर्टन रूल्स के बेसिस पे हम classification करते हैं और इस classification करने के साइंस को हम कहते हैं taxonomy. अब ये taxonomy वर्ड पहले किसने इंट्रोड्यूस किया? मेरे बच्चों, there was a Swiss botanist. Swiss मतलब ही वाज फ्रॉम स्विट्जरलैंड। उनका नाम था एपी डे कंडोल। तो एपी डे कंडोल नाम के साइंटिस्ट ने पहली बार taxonomy वर्ड को क्लासिफाई किया। I hope I am clear with this, right? चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब मैंने आपको क्या बताया कि taxonomy में हम क्या करते हैं, हम ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई करते हैं अलग-अलग ग्रुप्स में। तो now let us understand what is the definition of classification. देखिए क्या बोला है, the arrangement of organisms और groups of organisms in distinct categories. Distinct का मतलब अलग-अलग ग्रुप्स में जब हम ऑर्गेनिजम्स को बांटते हैं, उन्हें डिवाइड करते हैं, पर कैसे? ऐसे किसी को भी कहीं भी थोड़ी डाल देंगे। In accordance with a particular and well established plan, certain set of rules के ऊपर, सर्टन क्राइटेरिया के ऊपर हम ऑर्गेनिजम्स को बांटते हैं। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं classification. अच्छा, फिर हम क्या करते हैं, इस सारी कैटेगरीज को हम रैंक्स देते हैं, उन्हें ऑर्डर देते हैं और उन सब कैटेगरीज को हम एक हायरार्कियल लेवल में अरेंज करते हैं। फ्रॉम लोअर टू हायर हम उन्हें एक हायरार्कियल लेवल में अरेंज करते हैं। देखिए, जैसे ये हम वैसे आगे पढ़ने वाले हैं डिटेल में, जैसे स्पीशीज, जैसे पहले हो गया स्पीशीज, उसके ऊपर जीनस, उसके ऊपर फैमिली, उसके ऊपर order, class, phylum and kingdom. तो from lower to higher we rank these categories, right? तो once again, what is the definition of classification? The arrangement of organisms और groups of organisms in distinct categories in accordance with a particular and well established plan is called as classification. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बच्चों, क्या आप जानते हैं ये classification कोई मॉडर्न साइंस नहीं है। सदियों से दुनिया में ऑर्गेनिजम्स का classification होता आ रहा है। इनफैक्ट जो पुराने जमाने में जो ग्रीक और रोमन फिलोसोफर्स थे, उन्होंने भी बहुत ही बेसिक लेकिन अपने अपने तरीके से ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई करने की कोशिश की है। लेकिन बाद में यह प्रोसेस काफी साइंटिफिक हो गया। हमने classification करने के कुछ साइंटिफिक रूल्स बनाए और यह काम हमारे लिए बहुत आसान हो गया। तो अलग-अलग साइंटिस्ट ने अपना अपना तरीका दिया है ऑर्गेनिजम्स को अलग-अलग ग्रुप में बांटने का। चलिए देखते हैं what are the different types of classification. पहले इनके नाम देख लेते हैं, then we will understand them one by one. मेरे साथ रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बच्चों को यह काफी कंफ्यूजिंग लगता है, but I promise you if you understand the concept I will make this very easy for you. अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। Thank you so much. चलिए आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों, the different methods of classification are, see we have the first one is called the artificial method of classification, the second one is called natural method of classification, the third one is called phylogenetic system of classification, the fourth one is called chemotaxonomy, fifth one is called numerical taxonomy, the sixth one is called cladogram, and the seventh one is called DNA barcoding, right? ये सब नाम सुन के बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। सी, बायो में प्रॉब्लम क्या है पता है? खाली चीजों को ऐसे बड़े-बड़े कंफ्यूजिंग नाम देके रखें, कुछ भी नहीं है। अगर आप इसका मीनिंग समझ गए ना, ट्रस्ट मी, आपको रट्टे मारने की भी जरूरत नहीं है, आप अपने वर्ड्स में आंसर लिख सकते हैं, राइट? चलिए, so what are the seven types of classification? Artificial, natural, phylogenetic, chemotaxonomy, numerical taxonomy, cladogram and DNA barcoding. चलिए अब इसे वन बाय वन समझने की कोशिश करते हैं। The first method of classification is called as artificial system. अब इसमें क्या हुआ बच्चों, आर्टिफिशियल सिस्टम में क्या हुआ? This method of classification ये कौन से क्राइटेरिया पे किया गया? It was based on easily observable and non evolutionary features. मतलब ऑर्गेनिजम्स के एक्सटर्नल अपीयरेंस, वो फीचर्स जो हमें बाहर से दिखाई देते हैं। Very simple method of classification. उनके एक्सटर्नल अपीयरेंस के ऊपर, जैसे हमने उनका हैबिट देखा, उनका कलर देखा, उनका फॉर्म देखा, उनका शेप देखा, साइज देखा, बस हमने इंटरनल स्ट्रक्चर पे यहां पे कंसीडर ही नहीं किया है। और हमने नॉन एवोल्यूशनरी फीचर, मतलब इसका किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ क्या रिलेशन है, ये ऑर्गेनिज्म किसमें से इवॉल्व हुआ है, ये सब हमने यहां पर कंसीडर ही नहीं किया। बहुत ही सिंपल सा सिस्टम ऑफ classification है, where we consider, where we consider only the morphological features. मेरे बच्चों, मॉर्फोलॉजिकल वर्ड का मतलब है द एक्सटर्नल फीचर्स, उसे हम कहते हैं मॉर्फोलॉजी। और यहां पर हमने इन ऑर्गेनिजम्स की एक दूसरे के साथ जो रिलेशनशिप है उसको कंसीडर नहीं किया। We do not consider the affinity और the relationship of an organism with any other organism. तो ऐसे मेथड ऑफ classification को हम कहते हैं आर्टिफिशियल मेथड। चलिए आपको एग्जांपल देते हैं। One of the most important example of artificial system of classification was given by Carolus Linnaeus. इसे हम कहते हैं लिनियस सिस्टम ऑफ classification. तो लिनियस अंकल ने क्या किया था बेटा, आपको आ, क्या आप जानते हैं classification का पहला अटेम्प्ट भी इन्होंने ही किया था, इसीलिए हम लिनियस को फादर ऑफ taxonomy भी कहते हैं। Linnaeus is also called as the father of taxonomy. ठीक है, अब इन्होंने क्या किया, प्लांट्स का classification किया आर्टिफिशियल सिस्टम में। कैसे किया? ही टुक इनटू कंसिडर, मतलब किस क्राइटेरिया पे किया? He took into consideration the nature and number, ध्यान से सुनिए, the nature and number of stamens and carpels. Sir अब ये क्या है बच्चों? स्टेमन क्या है? ये फ्लावर का मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, और कार्पेल्स क्या है? ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है। तो लिनियस ने क्या किया, अलग-अलग फ्लावर्स में कितने स्टेमन्स और कार्पेल्स मिलते हैं और किस टाइप के मिलते हैं, मतलब बाहर से देखने में सी कुछ स्टेमन्स फ्यूज्ड होते हैं, कुछ फ्री होते हैं। अभी वो कार्पेल भी फ्यूज्ड है कि फ्री है, स्टेमन फ्यूज्ड है कि फ्री है, कितना है, इस बेसिस पे उन्होंने प्लांट्स को 24 क्लासेस में डिवाइड किया। तो this was a very basic method of classification which is called artificial system. चलिए आपको एक और एग्जांपल देते हैं। आपने सुना होगा एक और साइंटिस्ट थे थियोफ्रास्टस, जिन्होंने प्लांट्स को क्लासिफाई किया। यस my friends, इन्होंने ये प्लांट्स को बहुत स्टडी करते थे, प्लांट्स की स्टडी में एक्सपर्ट थे, इसीलिए थियोफ्रास्टस को हम फादर ऑफ बॉटनी भी कहते हैं। What is botany? Study of plants. तो Theophrastus is known as the father of botany. बच्चों कंफ्यूज नहीं होना है। See, Linnaeus is known as the father of taxonomy, but Theophrastus is known as the father of botany. अब इन्होंने क्या किया, जितने भी पेड़ पौधे उनको दिखते थे उन्होंने उनको तीन ग्रुप में बांट दिया। बट किस बेसिस पे? जो एकदम छोटे-छोटे दिखने वाले पौधे थे उन्होंने उनको बोल दिया हर्ब्स, जो उससे थोड़े साइज में बड़े थे उनको बोल दिया श्रब्स, और जो एकदम साइज में बड़े थे, बड़े-बड़े पेड़ थे, उनको नाम दे दिया ट्रीज। तो अब देखो यहां पर उन्होंने कोई और फीचर कंसीडर नहीं किया, बस बाहर से वो पौधा कैसा दिख रहा है, वो साइज में बहुत छोटा है, मीडियम है या बड़े हाइट का है, तो इस पे उन्होंने classification कर दिया into herb, shrubs and trees. तो ये बहुत प्रिमिटिव सिस्टम ऑफ classification है, राइट। चलिए आपको और एक एग्जांपल देते हैं। हमारे एरिस्टोटल दद्दा, बेटा ये बहुत पहले होकर गए साइंटिस्ट, इन्होंने भी अपने टाइम पे आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ classification किया था, पर किसका? एनिमल्स का। सी इन्होंने क्या किया, तीन ग्रुप में बांट दिया। उन्होंने क्या बोला, जो ऑर्गेनिजम्स पानी में रहते हैं उन्हें बोल दीजिए एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स, जो लैंड पे रहते हैं, जमीन पे रहते हैं, उन्हें उन्होंने बोल दिया टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स, और जो हवा में उड़ते हैं उन्हें उन्होंने कह दिया एरियल ऑर्गेनिजम्स। एरियल का मतलब है who can fly in air, right. अब देखिए, ना उनका बॉडी स्ट्रक्चर देखा गया, ना उनका एनाटॉमी देखा गया, ना उनका एम्ब्रियोलॉजी देखा गया। बस ये पानी में रहता है तो एक्वेटिक में डाल दो, ये जमीन पे रहता है तो टेरेस्ट्रियल में डाल दो, ये हवा में उड़ता है तो उसको एरियल में डाल दो। लेकिन अब देखो यहां पर ट्विस्ट कैसा है कहानी में, कितना कंफ्यूजन है। सी, अब अगर हम बोले एक्वेटिक तो बेटा फिश भी एक्वेटिक है और वेल भी एक्वेटिक है, लेकिन क्या आप जानते हैं ये दोनों अलग स्पीशीज है। फिश ये क्लास पाइसिस में आता है और जो वेल है वो तो मैमल है, लेकिन दोनों पानी में रहते हैं। लेकिन क्या आप फिश और वेल को एक ग्रुप में डाल सकते हैं? नहीं डाल सकते, राइट। अब एक और एग्जांपल लेते हैं। उन्होंने रेप्टाइल्स को भी टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स में डाला और कैटल को भी टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स में डाला। अब देखिए यहां पर क्या गड़बड़ हो गई। हम रेप्टाइल्स किनको कहते हैं? जो धरती पर रेंगने वाले प्राणी हैं, राइट, जैसे क्रोकोडाइल है, लिजर्ड है, इन्हें हम रेप्टाइल्स कहते हैं। और कैटल कौन है? जो गाय भैंस है वो कैटल है। लेकिन रेप्टाइल्स अलग क्लास को बिलोंग करते हैं और कैटल तो अलग क्लास को बिलोंग करते हैं, वो तो मैमल्स हैं। तो क्या मैं एक चिपकली को और एक भैंस को क्या मैं एक ग्रुप में डाल सकता हूं? नहीं, क्योंकि दोनों के फीचर्स अलग हैं। लेकिन एरिस्टोटल अंकल ने इन दोनों को एक ग्रुप में डाल दिया। अच्छा, अब अगर हम एरियल की बात करें तो सी, बर्ड्स भी एरियल हैं और बैट भी एरियल है, दोनों हवा में उड़ सकते हैं। लेकिन बर्ड एक अलग स्पीशीज है और बैट अलग स्पीशीज है। Bat is a mammal whereas birds come under class Aves. तो दोनों के फीचर्स अलग हैं, तो क्या हम उन्हें एक ग्रुप में डाल सकते हैं? नहीं डाल सकते। तो बेटा दिस वाज अ बहुत शुरुआत का एक प्रिमिटिव सिस्टम था, इसे कहते हैं आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ classification. अब देखो इसके लिमिटेशंस क्या हैं। ये जो आर्टिफिशियल सिस्टम है इसके कुछ लिमिटेशंस हैं। क्या लिमिटेशंस हैं देखो, organisms, organisms having dissimilar features were put in the same group. अब आप देखिए, फिश और वेल को एक ही ग्रुप में डाल दिया है, रेप्टाइल्स और कैटल को एक ही ग्रुप में डाल दिया है, बर्ड्स और बैट को एक ही ग्रुप में डाल दिया है, तो ये तो थोड़ा साइंटिफिकली इनकरेक्ट हो जाएगा ना, राइट। देन एक और है, यहां पर no idea.
was given about the relationship between different organisms. मतलब he could not explain fish और वेल के बीच में क्या रिलेशनशिप है, रेप्टाइल्स और कैटल के बीच में क्या रिलेशनशिप है, इसकी स्टडी, इसकी जानकारी हमें यहां नहीं मिलती। सो, इसको कहते हैं आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ classification. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला जो सिस्टम ऑफ classification है इसे कहते हैं नेचुरल सिस्टम ऑफ classification. अब ये इससे थोड़ा एडवांस्ड है। चलिए देखिए आपकी टेक्स्ट बुक क्या कहती है, what is natural system of classification? It is based on objectively significant characters. मतलब यहां पर हमने और थोड़े इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स ऐड कर दिए, right, rather than being selected for convenience. मतलब हम सिर्फ, अरे यार मुझे classification करने का कंटाला आ रहा है यार, छोड़, एक काम कर, जो हवा में उड़ रहा है उसे एरियल में डाल दे, जो पानी में स्विम करता है उसे एक्वेटिक में डाल दे, जो जमीन पे चलता है उसको लैंड पे डाल दे। भाई ये तो कोई तरीका नहीं हुआ। हम हमारे कन्वीनियंस के हिसाब से नहीं कर सकते, हमें साइंटिफिक बेसिस के क्लास पे classification करना है, राइट। तो नेचुरल सिस्टम में हम क्या करते हैं, this system of classification, this system of classification considers not only the external characters, it considers not only the external characters but also the internal features, but also the internal features of organisms. तो यहां पर पहली बार बॉडी के इंटरनल स्ट्रक्चर को कंसीडर किया गया, राइट। जैसे वी कंसीडर्ड अल्ट्रास्ट्रक्चर। अब अल्ट्रास्ट्रक्चर मतलब क्या? जब आप किसी बॉडी पार्ट को माइक्रोस्कोप में स्टडी करते हैं, उसका, उसके स्ट्रक्चर को बारीकी से स्टडी करते हैं, उसे कहते हैं अल्ट्रास्ट्रक्चर, राइट। फिर हमने कंसीडर किया एनाटॉमी, मतलब उसका ओवरऑल बॉडी स्ट्रक्चर। फिर हमने कंसीडर किया एम्ब्रियोलॉजी, मतलब अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स के एम्ब्रियोलॉजिकल डेवलपमेंट में क्या सिमिलैरिटी और डिफरेंसेस हैं, यह भी इसमें कंसीडर किया गया। और इसमें कंसीडर किया गया फाइटोकेमिस्ट्री। अब बेटा व्हाट इज फाइटोकेमिस्ट्री? देखिए, फाइटो मतलब प्लांट्स। आप जानते हैं प्लांट्स के बॉडी में अलग-अलग तरीके के केमिकल कंपाउंड्स बनते हैं, जैसे एल्कलॉइड्स बनते हैं, फ्लेवोनॉइड्स बनते हैं। आप देखिए हर प्लांट का फ्रूट और सब्जी का टेस्ट अलग है, पत्ते का टेस्ट अलग है। आप करेला खाइए तो कड़वा लगेगा, आम खाइए तो मीठा लगेगा, क्योंकि दोनों में अलग तरह के केमिकल कंपाउंड्स बन रहे हैं। तो इस, इसे कहते हैं फाइटोकेमिस्ट्री, राइट। तो इन सारे पैरामीटर्स को कंसीडर किया गया in natural system of classification. चलिए इसका आपको एक एग्जांपल बताते हैं।
This classification was given by Bentham and Hooker. ये दो साइंटिस्ट थे जिनका नाम था बेंथम एंड हुकर। इन्होंने जो classification सिस्टम प्रपोज किया उसको कहते हैं नेचुरल सिस्टम ऑफ classification. देखिए इन्होंने कैसे किया classification. जितने भी सीडेड प्लांट्स हैं, चलिए एक अच्छा सा कलर ले लेते हैं, ओके, जितने भी सीड बेयरिंग प्लांट्स हैं, मतलब वो प्लांट्स जिनमें सीड्स आते हैं, उन्होंने उनको तीन क्लासेस में डिवाइड कर दिया, that is dicotyledons, gymnosperms and monocotyledons. ठीक है, फिर उन्होंने जिम्नोस्पर्म्स को आगे तीन फैमिली में डिवाइड किया, फिर डाइकोटिलिडन को आगे सब क्लासेस में डिवाइड किया। सी, क्लास से भी छोटी यूनिट होती है सब क्लास, तो डाइकोटिलिडन्स को और तीन ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया, that is Polypetalae, Gamopetalae and Monochlamydeae. अब ये किस क्राइटेरिया पे किया गया? पॉलीपेटाले में द पेटल्स आर फ्री, वो एक दूसरे से फ्यूज्ड नहीं होते पेटल्स, जबकि गैमोपेटाले में इन फ्लावर्स में पेटल्स आपस में फ्यूज्ड होते हैं नीचे से, और मोनोक्लेमाइडिए में तो पेटल्स होते ही नहीं है। तो यहां पर ऑर्गेनिज्म के एनाटॉमी को, उसके इंटरनल स्ट्रक्चर को कंसिडर किया गया। तो मेरे प्यारे बच्चों, ऐसे सिस्टम को हम लोग कहते हैं नेचुरल सिस्टम ऑफ classification. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं एक इंपॉर्टेंट सिस्टम ऑफ classification पे, जिसे कहते हैं फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ classification. बच्चों पहले तो फाइलोजेनेटिक वर्ड का मीनिंग समझिए। The word phylogenetic means the classification which is based on evolutionary descent. मतलब एक पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म किस ऑर्गेनिज्म में से इवॉल्व हुआ है, इसमें और उसके एंसेस्टर में क्या सिमिलैरिटी है, क्या डिफरेंसेस हैं, तो इस बेसिस पे जब classification किया जाता है बेस्ड ऑन इवोल्यूशन, Organisms का इवोल्यूशन कैसे हुआ और इनके एंसेस्टर्स कौन थे, जब इस बेसिस पे classification किया जाता है तो इन्हें, इसे हम कहते हैं the phylogenetic system of classification. चलिए एक इंटरेस्टिंग चीज सुनिए बेटा, this classification was proposed by Engler and Prantl. सबसे पहले एंगलर एंड प्रांटल ने इस classification को प्रपोज किया, ठीक है, लेकिन फिर इट वाज मॉडिफाइड, बाद में इस classification को मॉडिफाई किया था दो साइंटिस्ट ने जिनका नाम है तख्ताजन एंड हचिनसन। इन्होंने इस classification को मॉडिफाई किया and this classification was based on the evolutionary relationship between different organisms. अब यहां पर ना सिर्फ इवोल्यूशन के बेसिस पे classification किया जाता है, यहां पे और कोई क्राइटेरिया को कंसीडर नहीं किया जाता, ना मॉर्फोलॉजिकल सिमिलैरिटी देखी जाती, ना डिफरेंस देखा जाता है। और यहां पर क्या अज्यूम किया जाता है कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स एक पर्टिकुलर क्लास को बिलोंग करते हैं उनका एक कॉमन एंसेस्टर होता है, उनका एक कॉमन एंसेस्टर होता है। जैसे अगर हम सारे बर्ड्स को क्लास एव्स में डालते हैं तो एंगलर एंड प्रांटल का classification क्या कहता है कि सारे बर्ड्स का एक कॉमन एंसेस्टर होगा। अगर मैं सारे धरती पे रेंगने वाले प्राणियों को रेप्टाइल ग्रुप में डाल दूं तो एंगलर और प्रांटल ने कहा कि सारे रेप्टाइल्स का एक कॉमन एंसेस्टर होगा जिन जिसमें से इनका इवोल्यूशन हुआ है, लेकिन एव्स और रेप्टाइल्स का साथ में कॉमन एंसेस्टर नहीं हो सकता। एव्स का अलग एंसेस्टर होगा, रेप्टाइल्स का अलग एंसेस्टर होगा। और इसी तरह से एक और एग्जांपल अगर हम लें तो मैमल्स का अलग एंसेस्टर होगा। तो इस तरह के classification को हम कहते हैं Phylogenetic Classification. अब इस classification को स्टडी करने के लिए किसकी मदद ली गई? बेटा हम लोग फॉसिल रिकॉर्ड्स देखे हैं। फॉसिल रिकॉर्ड्स को देखकर यह मेथड ऑफ classification को बनाया गया। अब फॉसिल रिकॉर्ड्स मतलब क्या? जब कोई प्लांट या एनिमल मर जाता है और वो धरती के नीचे दब जाता है तो उसके बॉडी के हार्ड पार्ट्स के जो इंप्रेशन धरती पे उठेंगे, उसका जो इंप्रेशन उठेगा, जो प्रिंट उठेगा, उसे कहते हैं फॉसिल्स। तो ये फॉसिल के रिकॉर्ड्स को देखते हुए हमें इवोल्यूशनरी लीनिएज पता चली कि कौन सा ऑर्गेनिज्म किस ऑर्गेनिज्म में से इवॉल्व हुआ, और इस सिस्टम को हम लोग बोलते हैं Phylogenetic Classification. आई बात समझ में आप लोगों को, राइट? सो अब आगे बढ़ते हैं, इसी Phylogenetic Classification का एग्जांपल लेते हैं जिसे हम लोग कहते हैं the Thre Domains of Life. See, एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था कार्ल वूस। ध्यान से सुनिए, इन द ईयर 1990 कार्ल वूस ने क्या किया, थ्री डोमेन्स में classification कर दिया। ओके, उन्होंने ऑर्गेनिजम्स को तीन ग्रुप में बांट दिया जिन्हें हम कहते हैं डोमेन्स। क्या कहते हैं? डोमेन्स। चलिए इसे थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। सी, आप सबको पता होगा, पता नहीं होगा तो सुन लीजिए, हम आगे पढ़ेंगे। एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था आर एच विटाकर जी। अब आर एच विटाकर ने क्या किया, ऑर्गेनिजम्स को पांच किंगडम में डिवाइड कर दिया। देखिए कौन से, किंगडम मोनेरा, उसके बाद kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Plantae and kingdom Animalia. अब बच्चों इसमें ना इन इन पांच किंगडम्स में से ये जो मोनेरा है ना, ये सारे प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स हैं, मतलब they do not have a well defined nucleus या अदर मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स, आपको इनके सेल में नहीं दिखेंगे। लेकिन प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटे और एनिमेलिया ये सारे यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स हैं, मतलब their cells will show the presence of a well defined nucleus and also other membrane bound organelles. ठीक है, तो अब कार्ल वूस ने क्या किया, उन्होंने इस फाइव किंगडम को, उन्होंने इस फाइव किंगडम को थ्री डोमेन्स में क्लासिफाई कर दिया। डोमेन्स का मतलब है पार्ट्स। ठीक है, अब उन्होंने classification कैसे किया, मोनेरा को दो ग्रुप में तोड़ दिया। सी मोनेरा में कौन आते हैं, इस दुनिया में जितने भी बैक्टीरिया हैं they come under kingdom Monera, लेकिन उसमें भी अब दो टाइप्स हो गए। तो कार्ल वूज ने क्या कर दिया, उन्होंने बैक्टीरिया को दो ग्रुप में तोड़ दिया, that is eubacteria and archaebacteria, right. तो उन्होंने you bacteria और आर्की बैक्टीरिया को अलग कर दिया फ्रॉम किंगडम मोनेरा। अब बचा क्या, अब बचा प्रोटिस्टा, अब बचा फंगाई, अब बचा प्लांटे और अब बचा एनिमेलिया। तो कार्ल वूज ने इन सबको एक तीसरे डोमेन में डाल दिया और उस डोमेन को नाम दे दिया यूकैरिया, क्योंकि ये सारे यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स हैं। तो आपका प्रोटिस्टा, आपका फंजाई, आपके प्लांट्स और आपके एनिमल्स, ये सारे आ जाएंगे अंडर द डोमेन यूकैरिया। और कार्ल वूस ने क्या कहा पता है, ये किंगडम जिन्हें हमें अभी तीन डोमेन्स में डिवाइड किया, इन सबका कहीं ना कहीं एक कॉमन एंसेस्टर रहा है। मतलब भले आज बैक्टीरिया अलग ऑर्गेनिजम्स हैं, प्रोटिस्टा अलग है, फंजाई अलग है, प्लांट्स अलग है, एनिमल्स अलग है, लेकिन हमारी सबकी फैमिली ट्री एक पॉइंट पे कहीं ना कहीं जाके जुड़ती है। मतलब we all have a common ancestor.
तो मेरे बच्चों, ऐसे सिस्टम ऑफ classification को हम कहते हैं फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ classification. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला जो मेथड ऑफ classification है उस मेथड को हम कहते हैं Chemotaxonomy. अब देखिए, इसके नाम से ही आपको समझ में आ जाएगा कि the word chemo stands for chemicals and the word taxonomy is nothing but classification, right? तो बच्चों यहां पर हम क्या करते हैं, हम ऑर्गेनिजम्स का classification करते हैं based on the similarities and differences in the structure of their chemical compounds. मतलब सी, आप सब जानते हैं प्लांट्स के बॉडी में आपको अलग तरह के केमिकल कंपाउंड्स मिलेंगे, एनिमल की बॉडी के जो सेल्स हैं वो अलग तरह के केमिकल कंपाउंड्स से बनी होंगी। अरे उतना ही नहीं, अगर आप बैक्टीरिया में भी कंपेयर करें, सी आप सबको पता होगा कार्ल वूज ने जो मोनेरा किंगडम है बैक्टीरिया का उसे दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया, एक है आर्की बैक्टीरिया और एक है you bacteria. You bacteria को हम बैक्टीरिया भी कहते हैं। तो उन, उनके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स में भी फर्क है, इसीलिए उन्हें अलग कर दिया गया, right. So chemotaxonomy is done on the basis of, chemotaxonomy is done on the basis of the chemical constituents of organisms. मतलब आपके बॉडी में या आपके सेल्स में किस तरह के केमिकल कंपाउंड्स प्रेजेंट हैं उस पर से आपका ग्रुपिंग किया जाएगा, राइट। चलिए एक एग्जांपल देख लेते हैं बेटा। ये जो आर्किया है, आर्किया बैक्टीरिया, उसकी cell wall, they have a cell wall, पर वो पेप्टिडोग्लाइकन की नहीं बनी। लेकिन अगर हम एक you bacteria या बैक्टीरिया की बात करते हैं तो उनकी सेल वॉल बनी है इस पॉलीसैकेराइड और प्रोटीन के कॉम्बिनेशन से, जिन्हें हम कहते हैं पेप्टिडोग्लाइकन। तो पेप्टिडोग्लाइकन नाम के केमिकल से बैक्टीरिया की सेल वॉल बनी है, पर जो आर्की बैक्टीरिया है, जिसे हम आर्किया भी कहते हैं, उनकी सेल वॉल पेप्टिडोग्लाइकन से नहीं बनी, राइट। सो अगर हमें पूछा जाए कि how would you differentiate between a archaea and a bacteria, तो एक सिंपल सा पॉइंट है दैट आर्किया की cell wall is not made up of peptidoglycan, but bacteria की cell wall is made up of peptidoglycan, right. अच्छा, पेप्टिडोग्लाइकन क्या है? ये एक कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन्स का कॉम्बिनेशन है, राइट। अगर आप देखें यहां पर the word peptido stands for the protein component and Glycan stands for the carbohydrate component. ठीक है, आपको पता है plant cells also have a cell wall and the cells of a fungi they also have a cell wall, right? लेकिन क्या आप एक प्लांट को और फंगाई को एक ग्रुप में डाल सकते हैं? नहीं डाल सकते, क्योंकि यहां पर भी दोनों की सेल वॉल का कॉम्पोजिशन अलग है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम प्लांट्स की बात करें मेरे बच्चों, तो प्लांट की cell wall is made up of a carbohydrate which is called cellulose, but वहीं पर फंजाई की cell wall is made up of another chemical जिसे हम कहते हैं काइटिन। तो पहले फंजाई को भी प्लांट्स माना जाता था, लेकिन अब पता चला कि फंजाई एक अलग किंगडम है और प्लांट एक अलग किंगडम है, राइट? तो दोनों की सेल, सेल वॉल दोनों के पास है, पर दोनों के सेल वॉल का केमिकल कॉम्पोजिशन अलग है। तो यहां पर हमने उन्हें अलग ग्रुप में डाला based on their chemical constituents. तो माय डियर स्टूडेंट्स, प्लांट्स की सेल वॉल को हम कहते हैं सेल्यूलोजिक सेल वॉल, मतलब made up of cellulose, whereas fungi की सेल वॉल को हम कहते हैं chitinous cell wall because it is made up of a material called chitin, right? तो इस प्रकार के classification को हम कहते हैं Chemotaxonomy. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला जो मेथड ऑफ classification है मेरे प्यारे बच्चों, इसे कहते हैं Numerical Taxonomy. अब मुझे एक बात बताइए, when we mention the word numerical, तो आपके दिमाग में क्या आता है? नंबर्स। बिल्कुल, यहां पर हम नंबर्स का हेल्प लेकर, नंबर्स का सहारा लेकर हम classification करेंगे, राइट? बच्चों, ये जो मेथड था ये दो साइंटिस्ट ने मिलकर दिया था, that is Sokal and Sneath in the year 1963, right? अब इसमें classification कैसे किया जाता है? This classification is based on quantification of characters. अब क्वांटिफाई करना मतलब क्या? किसी चीज को जब हम गिन पाते हैं, हम उन्हें नंबर्स दे सकते हैं, तो हम उसे कहते हैं क्वांटिफिकेशन, ठीक है? And then we develop an algorithm for classification. Algorithm का मतलब क्या होता है? कोई फॉर्मूला बना दिया आपने, आपने कोई प्रोग्रामिंग कर दिया, उसे हम कहते हैं एल्गोरिदम। जैसे आप मैथमेटिक्स में एल्गोरिदम पढ़ते हैं, राइट? चलिए देखते हैं इसमें क्या करते हैं बेटा। सपोज एक ऑर्गेनिज्म है, हम उस ऑर्गेनिज्म के कैरेक्टर्स को आइडेंटिफाई करते हैं और फिर हर कैरेक्टर को हम नंबर्स देते हैं, ठीक है? हम हर कैरेक्टर को नंबर देते हैं। चलिए एक एग्जांपल ले लेते हैं। समझिए आपको किसी प्लांट के स्टेमन के कैरेक्टर्स को जानना है, तो आप उसमें तो आपने लिख दिया कैरेक्टर नंबर 1 स्टेमन, ठीक है? अब स्टेमन ए में आप लिखेंगे वो स्टेमन की लेंथ क्या है, तो आप उसे एक नंबर दे देंगे। फिर हम देखेंगे वो स्टेमन कितने बंडल्स में वहां पर मौजूद है, राइट? उसका नाइन प्लस वन अरेंजमेंट है आ, या फोर प्लस फाइव अरेंजमेंट है, किस किस अरेंजमेंट में कितने बंडल्स उसके बने हुए हैं स्टेमेंस के, तो उस हिसाब से हम उसे एक नंबर दे देंगे। एंड थर्ड, वो स्टेमेंस का एसोसिएशन कैसा है, मतलब वो स्टेमेन फ्री हैं या एक दूसरे के साथ चिपके हुए हैं, फ्यूज्ड हैं, इसके बेसिस पे भी हम उसे नंबर दे देते हैं, राइट? और फिर इन हर कैरेक्टर को नंबर देने के बाद उसका ग्रुपिंग करके हम एक फॉर्मूला बना के कंप्यूटर में एंटर कर देते हैं, राइट? तो बेटा इसी फॉर्मूला को हम कहते हैं एल्गोरिदम, इसी फॉर्मूला को हम कहते हैं एल्गोरिदम। अब सपोज आपने कोई अननोन स्पीशीज ढूंढी, अब आपको यह स्टडी करना है कि किससे मैच करता है, राइट? तो आप अपने जो Numerical Taxonomy आपने जो नोन स्पीशीज की की है, आप उस लाइब्रेरी में जाकर पूरा एक फॉर्मूला डालोगे तो पूरे ग्रुप का एनालिसिस आपको दिखाई देगा, जिसके साथ आप अपने नए स्पीशीज को कंपेयर कर सकते हो, राइट? तो this type of classification को हम कहते हैं numerical taxonomy. It was given by Sokal and Sneath in the year 1963। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग मेथड है classification का, जिसे हम कहते हैं Cladogram, ठीक है। अब Cladogram में हम क्या करते हैं बच्चों, हम एक ब्रांचिंग पैटर्न में, एक ट्री लाइक पैटर्न में Organisms का classification करते हैं और उन्हें एक एक ऑर्गेनिज्म जो उस ग्रुप में बिलोंग नहीं करते हम उन्हें एक्सक्लूड करके दूसरे ग्रुप में डाल देते हैं, ठीक है। चलिए, पहला तो एग्जांपल हमने पढ़ा हुआ है इन Phylogenetic Classification. आप सब जानते हैं कार्ल वूज ने जो मोनेरा किंगडम है उसे दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया, एक तो बैक्टीरिया एंड आर्किया, और बाकी के जितने भी थे उन्हें डाल दिया एक अलग डोमेन में जिसको नाम दे दिया यूकैरिया। तो जितने भी प्रोटिस्टा है, फंजाई है, प्लांटे है, एनिमेलिया है, दे कम अंडर यूकैरिया, और मोनेरा को दो ग्रुप में तोड़ दिया, that is bacteria and archaea, right. तो मेरे प्यारे बच्चों, अब Cladogram से हमें क्या पता चलता है, हम Organisms को एक दूसरे के साथ भी कंपेयर कर सकते हैं और हमें उनका कॉमन एंसेस्टर कौन था यह भी पता चलता है। तो ऐसे ब्रांचिंग पैटर्न वाले classification को हम कहते हैं Cladogram. देखिए यहां पर और एक एग्जांपल हमने आपके लिए लिया है, बहुत ब्यूटीफुल है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। जैसे कि अब देखिए, on the top of the cladogram, यहां पे जो आपको ये इमेज दिख रही है ये भी एक Cladogram है, ठीक है। Now on the top of the cladogram you can see हमने सारे एनिमल्स के फोटो डाले और उनके नाम लिखे हुए। You can see shark, you can see ray finned fish, you can see amphibian, primates, rodents and rabbits, crocodiles and birds, right. And on the right side हमने कुछ फीचर्स लिए हैं जिनके बेसिस पे हमने इनका ग्रुपिंग किया हुआ है। चलिए इस Cladogram को समझने की कोशिश करते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है। अब देखिए ये Cladogram नीचे से अगर आप देखें फ्रॉम, uh, बॉटम टू टॉप, ये चालू होता है वर्टिब्रे। मतलब इस Cladogram में शार्क से लेकर बर्ड तक, ये शार्क से लेकर बर्ड तक जितने भी एनिमल्स हैं वो सारे वर्टिब्रेट्स हैं, लेकिन अब उनके अंदर कुछ डिफरेंसेस हैं ना, तो हमें उनके सब ग्रुप्स बनाने पड़ेंगे, राइट। चलिए अब आगे हमने कैरेक्टर लिया बोनी स्केलेटन। अब देखिए यहां पर बोनी स्केलेटन मतलब यहां से लेकर रे फिन्ड फिश से लेकर बर्ड्स तक जितने भी एनिमल्स हैं उनका जो स्केलेटन है वो बोनी है, लेकिन शार्क को हमने नीचे रख दिया, उसको हमने एक्सक्लूड कर दिया, क्योंकि shark does not have a bony endoskeleton, shark has a cartilaginous skeleton, ठीक है। फिर हमने अगला पॉइंट कंसिडर किया फोर लिम्स। तो अब आप देखिए यहां पर एम्फीबियन से आगे बर्ड्स तक जितने भी एनिमल्स हैं सबको चार लिम्स हैं, लेकिन शार्क और रे फिन्ड फिश को चार लिम्स नहीं है, तो हम उन्हें, हमने उन्हें एक्सक्लूड कर दिया। तो जब हम एक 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 कैरेक्टर को एक्सक्लूड करते हुए जब हम ऑर्गेनिजम्स को अलग-अलग ग्रुप में डालते जाते हैं, तो ऐसे branching pattern type of classification को हम कहते हैं Cladogram, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now coming to the last method of classification, very very interesting. ये एक रीसेंट मेथड ऑफ classification है, इसे हम कहते हैं DNA Barcoding, ठीक है। पहली बात तो ये मेथड किसने दिया, आपकी टेक्स्ट बुक ये मेंशन नहीं करती, पर आपको पता होना चाहिए बच्चों। ये DNA Barcoding का जो मेथड है classification का, ये दो साइंटिस्ट लोगों ने मिलकर दिया था। एक का नाम है नॉर्मन जोसेफ वुडलैंड और दूसरे का नाम है बर्नार्ड सिल्वर, राइट। तो इन दोनों ने मिलकर DNA Barcoding टेक्निक की शुरुआत की थी और classification करने के लिए स्टार्ट किया था, राइट। ये एक काफी नया मेथड है। अब इसमें classification कैसे करती हैं? It is based on the DNA sequence from a tiny tissue sample, right. मतलब आप क्या करेंगे, किसी भी ऑर्गेनिज्म का एक छोटा सा टिश्यू लेंगे और उसके अंदर से डीएनए को निकालकर उसका बारकोड बनाएंगे, ठीक है। बहुत इंटरेस्टिंग है, ध्यान से सुनिए। इस मेथड को हम कहते हैं DNA Barcoding. अब वो कैसे करते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहली बात, इस ये, ये टेक्निक से हमें क्या फायदा है, what are the advantages of DNA barcoding. बच्चों, इससे it helps us to study newly identified species. मतलब अगर कोई नया स्पीशीज आइडेंटिफाई होता है तो वो किस ग्रुप को बिलोंग करता है, ये किस टाइप का स्पीशीज है, ये हम पता लगा सकते हैं by the technique of DNA barcoding.
इसी के साथ साथ we it also gives us an understanding of the ecological and evolutionary relationships between living beings. आपको इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप का भी पता चलता है कि कौन सा ऑर्गेनिज्म किस ऑर्गेनिज्म में से इवॉल्व हुआ होगा या दो ऑर्गेनिजम्स के बीच में क्या इकोलॉजिकल रिलेशनशिप रही होगी, यह भी हमें पता चलता है, राइट। तो हम क्या करते हैं, किसी भी स्पीशीज के किसी भी स्पीशीज के डीएनए को बाहर निकालकर हम उसका बारकोडिंग कर, बना देते हैं, राइट। चलिए अब यह प्रोसेस किया कैसे जाता है मेरे प्यारे बच्चों। DNA barcoding has got two major steps. इसे दो स्टेप से किया जाता है। पहले तो ध्यान से सुनिए, इस धरती पर जितने भी नोन स्पीशीज हैं, मतलब जो ऑलरेडी आइडेंटिफाई हो चुके हैं, हमें पता है कि ये डॉग है, ये कैट है, ये कबूतर है, ये कौवा है, ये बंदर है, जितने भी नोन स्पीशीज हैं पहले हम उनका एक बारकोड डेटा बनाकर कंप्यूटर में फीड कर देते हैं। इसे हम कह देते हैं बारकोड लाइब्रेरी, राइट। अच्छा, अब समझिए आपने एक नए स्पीशीज को आइडेंटिफाई किया, आपको पता नहीं है कि ये कौन सा स्पीशीज है, अब आपको चेक करना है कि ये पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म किस स्पीशीज को बिलोंग करता है। तो हम इसके डीएनए सैंपल को, जो हमने एग्जिस्टिंग ऑर्गेनिज्म की डीएनए बारकोड की लाइब्रेरी बनाई थी, उसके साथ मैच करेंगे, right. So there are two steps. First is collecting the DNA barcode data of known species and then matching the barcode sequence of the unknown sample against the barcode library for identification. अब मान लीजिए आपको एक अननोन ऑर्गेनिज्म मिला, अब आपको पता करना है कि आपकी बारकोड लाइब्रेरी में ये किसमें से मैच कर रहा है, ठीक है। तो देखिए अब आप क्या करेंगे, यहां पर हम इस अननोन ऑर्गेनिज्म का को लेंगे। स्टेप नंबर टू, हम उसके बॉडी का डीएनए निकालेंगे, फिर उस डीएनए में से हम एक फ्रेगमेंट निकालेंगे बारकोड बनाने के लिए। डीएनए के एक सेक्शन को हम कट करके निकालेंगे जिसका जिसमें से हमें बारकोड बनाना है, तो उसे हम कहते हैं बारकोड फ्रेगमेंट, राइट। फिर उस डीएनए के जीन्स को स्टडी करके, उसका सीक्वेंसिंग करके हम अल्टीमेटली उसका बारकोड बनाएंगे। अब इस बारकोड को आप अपने एग्जिस्टिंग लाइब्रेरी के जो बारकोड्स हैं उनके साथ मैच करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपका ये जो पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म है वो ये वाला ऑर्गेनिज्म है।
देखिए कितना ब्यूटीफुल टेक्निक है ये, राइट। तो इस मेथड ऑफ classification को हम कहते हैं DNA Barcoding. चलिए अब बच्चों ये जो DNA Barcoding है ये सिर्फ classification में काम नहीं आता, इसके कई सारे एप्लीकेशंस हैं। चलिए देखते हैं हम इसे कहां कहां यूज करते हैं DNA Barcoding. पहली बात, it can be used for the protection of endangered species. अब एंडेंजर्ड स्पीशीज मतलब वो ऑर्गेनिजम्स जो खतरे की कगार पर हैं, जो खतरे में हैं, जो खत्म होने के वर्ज पे हैं, तो हम उनके डीएनए को स्टडी करके उसका बारकोड बनाकर यह पता लगा सकते हैं कि ऐसे कितने ऑर्गेनिजम्स हैं, कौन-कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं जिन्हें हमें प्रोटेक्ट करने की जरूरत है और जो अब खत्म होने की कगार पर हैं, राइट। चलिए उसी के साथ साथ we can also, it will also help in the preservation of natural resources. मतलब सी आप सबको पता है कि हमारे अर्थ पे बहुत ह्यूज डाइवर्स, डाइवर्सिटी प्रेजेंट है, कई तरह के प्लांट्स और एनिमल्स हमारे धरती पर मौजूद हैं। तो इन नेचुरल रिसोर्सेस को हमें प्रोटेक्ट करना है, राइट। हमें उन्हें खत्म होने से रोकना है, हमें उन्हें और एक्सप्लॉइट नहीं होने देना है। तो हम इनका भी बारकोड सीक्वेंसिंग करके हम पता लगा सकते हैं कि कौन-कौन से ऐसे नेचुरल रिसोर्सेज हैं जिन्हें हमें और ज्यादा प्रोटेक्ट करने की जरूरत है, राइट। चलिए अब अगला एक देखिए टेक्निक बहुत इंटरेस्टिंग है। It also helps in pest control in agriculture. See, जब कोई फार्मर खेती करता है तो सबसे बड़ा उसे डर रहता है कि मेरे क्रॉप्स को कीड़े आके नुकसान ना पहुंचाए। There are certain insects, pest जो क्रॉप्स को बहुत नुकसान पहुंचा देते हैं, राइट। लेकिन अगर हम उन क्रॉप्स की बारकोडिंग, DNA Barcoding करके उसको स्टडी करते हैं तो हमें पता चलेगा कि किस टाइप ऑफ पेस्ट या कीड़े इस क्रॉप्स को अटैक कर सकते हैं और हमें कौन से पेस्टिसाइड्स डेवलप करने चाहिए उन कीड़ों का अटैक इन क्रॉप्स के ऊपर होने से रोकने के लिए, right. So that is how it helps in pest control. Then हमें DNA Barcoding की मदद से we can also identify the disease vectors. अब डिजीज वेक्टर्स का मतलब क्या है? It is the disease causing organisms. See, जैसे house fly is a vector, cockroach is a vector, वो सारे एनिमल्स जो जिनके अंदर पैथोजेंस होते हैं, okay, which are responsible for passing the pathogens from one person to another, इन्हें हम कहते हैं वेक्टर्स। तो इनका भी हम DNA Barcoding स्टडी करके ये पता लगा सकते हैं कि कौन सा वेक्टर कौन सी बीमारी फैलाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है और हम इसे कैसे रोक सकते हैं, राइट। Then इसके बाद DNA barcoding also helps us in authentication of natural health products. See, आजकल हम अपने लुक्स को लेकर, अपने बॉडी फीचर्स को लेकर काफी कॉन्शियस हैं, अपनी हेल्थ को लेकर हम काफी कॉन्शियस हैं। तो आजकल मार्केट में आपको पता होगा कई सारे ऐसे हेल्थ प्रोडक्ट्स का धड़ल्ले से बिक रहे हैं एंड एवरीबॉडी इज क्लेमिंग कि हमारा जो प्रोडक्ट है वो ऑर्गेनिक है, हमारा जो प्रोडक्ट है वो नेचुरल है, हमने इसमें कोई केमिकल यूज नहीं किया है। आप कैसे इसका पता लगाओगे? या तो आपको किसी लेबोरेटरी में जाकर चेक करना पड़ेगा कि सच में ये नेचुरल है कि नहीं है, या इसमें कोई केमिकल मिलाया गया है। दूसरा जो टेक्निक है दैट इज DNA Barcoding. समझिए आप एक प्रोडक्ट खरीद के लाए, अब आपको पता नहीं कि ये सच में ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है, सच में ये कोई नेचुरल, आप कोई फेस क्रीम लेके आए या आप कोई प्रोटीन पाउडर लेके आए या आपने कोई, uh, you know any anything sunscreen लेके आए, अब उस पर लिखा हुआ है कि ये नेचुरल है, लेकिन हमें कैसे पता? अब नेचुरल होगा तो उसमें प्लांट एक्सट्रैक्ट्स मिलने चाहिए हमें, राइट? कोई भी क्लेम कर सकता है नेचुरल है, लेकिन हमें किसी से भी we can not just simply allow people to fool us, right? तो हम DNA Barcoding से ये पता लगा सकते हैं कि सच में उसमें प्लांट एक्सट्रैक्ट्स हैं कि नहीं, सच में ये जो हेल्थ प्रोडक्ट आज जो नेचुरल के नाम पर मार्केट में बिक रहा है वो सच में नेचुरल है कि नहीं। एंड लास्टली DNA Barcoding की मदद से we can also identify the medicinal plants. See, you know, India has a huge heritage of medicinal herbs, right? तो हम उनके भी डीएनए को, अ, बारकोडिंग बनाकर हम ये पता लगा सकते हैं कि ये कौन सा प्लांट में मेडिसिनल प्रॉपर्टीज हैं और इससे हम कौन सी नेचुरल दवाइयां या मेडिसिन्स बना सकते हैं। So these are some of the applications of DNA barcoding. I hope मेरे प्यारे बच्चों आप लोगों को this different methods of classification या taxonomy पता चल गया होगा और इसकी अच्छी तरीके से आपको नॉलेज मिल गई होगी। ठीक है, thank you so much. See you in the next class. Till then, God bless you. Bye bye. Take care.